तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत ही बेहतरीन टॉपिक आप सभी के लिए लाए हैं जो कि इन्वेस्टमेंट के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, LIC IPO। जी हाँ दोस्तों, LIC IPO की डेट्स आ गई हैं। इसके आईपीओ के लिए आपको कब से अप्लाई करना है, इसकी क्लोजिंग डेट क्या है, अलॉटमेंट रिजल्ट कब आने वाला है, इशूज प्राइस कितना है, यानी कि न्यूनतम Lot Size आप कितना इन्वेस्ट करके कितनी लॉट्स बाय कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। लेकिन इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि एक लॉट कितने शेयर्स की बनाई गई है। इस वीडियो में सभी चीज़ें डीपली बताई गई हैं, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो में बने रहिएगा। दोस्तों, अगर आप आईपीओ के बारे में नहीं जानते हैं या फिर शेयर मार्केट में नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आपको बता दें, किसी भी आईपीओ को बाय करने के लिए या फिर उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक डीमैट अकाउंट की आवश्यकता होती है। और डीमैट अकाउंट कैसे ओपन करना है, किस प्रकार से आप डीमैट अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मैंने लिंक दे रखी है कि आप कैसे एक डीमैट अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, सीधा सीधा हम टॉपिक पे चलेंगे जिसमें हम जानेंगे कि importants dates to remember for LIC IPO। इसकी ओपनिंग डेट की बात करें तो 10 मार्च 2022 से इसमें अप्लाई आप कर सकते हैं, यानी कि इसकी अप्लाई डेट्स यानी कि ओपन डेट्स जो है वो 10 मार्च 2022 है और जो क्लोजिंग डेट है 14 मार्च 2022, यानी कि 10 मार्च 2022 से 14 मार्च तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक बार फिर से बता दें कि सरकारी क्षेत्र की बीमा कंपनी LIC का आईपीओ 10 मार्च 2022 को निवेश के लिए खुलेगा तथा 14 मार्च 2022 तक आप इसके आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अलॉटमेंट रिजल्ट डेट क्या होने वाली है आप देख सकते हैं स्क्रीन पे 17 मार्च 2022 इसकी अलॉटमेंट रिजल्ट की डेट है, यानी कि जो भी आईपीओ आप बाई करने के लिए अप्लाई किए हुए हैं तो उसका अलॉटमेंट होने वाला है, वो कब होने वाला है, 17 मार्च 2022 को उसका अलॉटमेंट होने वाला है। दोस्तों, बीमा कंपनी LIC का आईपीओ के लिए अप्लाई के पश्चात इसका अलॉटमेंट रिजल्ट की निर्धारित तिथि जो है वो 17 मार्च 2022 है। जी हाँ दोस्तों, बात कर लेते हैं कि credit of equity shares to depository account, यानी कि आपका अगर आईपीओ एक्सेप्ट हुआ है, मिल गया है, तो आपके जो शेयर्स हैं वो डिपॉजिटरी अकाउंट में कब क्रेडिट होंगे। तो दोस्तों 22 मार्च 2022 को इक्विटी शेयर्स जो LIC के रहेंगे वो आपके डिपॉजिटरी अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाएंगे 22 मार्च 2022 को। जी हाँ दोस्तों, गाइज आपको बता दें आपके डिपॉजिटरी खाते में इक्विटी शेयरों के क्रेडिट होने की जो निर्धारित तिथि है वो है 22 मार्च 2022। बात कर लेते हैं shares will be available for trading 23 मार्च 2022। कहने का मतलब ये है कि आप इन शेयर्स से ट्रेडिंग कब से स्टार्ट कर सकते हैं, तो आप 23 मार्च 2022 से इन शेयर्स में ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं, बाई सेल कर सकते हैं, खरीदारी और बिक्री कर सकते हैं। फिर से बता दें 23 मार्च 2022 से आप LIC के शेयर्स को बेच सकते हो तथा खरीद सकते हो, यानी कि इन शेयर्स पर ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों इशूज प्राइस की अगर बात करें तो 2000 से 2100 रुपए तक की इसकी इशूज प्राइस रखी गई है। Lot Size है सेवन शेयर्स की, यानी कि सेवन शेयर की एक लॉट बनाई गई है। इस हिसाब से देखा जाए तो करीब 14000 से 15000 तक का इन्वेस्ट एक लॉट में आपका होना है इस आईपीओ के लिए, क्योंकि एक लॉट से कम आप बाई नहीं कर सकते हैं या फिर अप्लाई ही नहीं कर सकते हैं। इसकी लिस्टिंग की बात करें तो एनएसई और बीएसई इसके दो एक्सचेंज हैं जिसमें ये लिस्ट है। ये आईपीओ जो है LIC का जो शेयर्स है इसमें लिस्ट है। फिलहाल आपको बता दें वीडियो यहीं पे खत्म होती है। आपका अगर डाउट है कोई तो आप हमें टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहां से हम कई सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको मैं ट्रेनिंग भी प्रोवाइड कराता हूं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। खैर फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, कुछ और बेहतरीन कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।